नमस्कार से भीको स्वागत आपका हमारे चैनल के उपर मेरे नाम है आक्षे आज हम रिव्यू करेंगे जावा 42 का टू कलर्स के अंदर आती है गलैटिक ग्रीन और नेबिला ब्ल्यू प्राइस शुरू होती है एक लाग बतर जाज छेसो पैसे से एक लाग है कैसी जार छेसो साथ रुपया यह आप ग्लैटिक ग्रीन देख रहे हैं कलर अपनी आखों के सामने आई शुरू करते हैं फ्रंट से ऐसा दिखता है कुछ फ्रंट आपको फ्रंट के अंदर हैलोजन बल्म मिलेगा हैड लाइट के अंदर देखिए जावा की बैजिंग मिलेगी लाइट के आप के अनदर देख सकती हैं 12 वर्ड का बल्म मिलेगा हैलोजन बल्म के अंदर यह देखिए इंडिकेटर ही मिलेगे आपको जाओ-42 दू के अंदर यह देखिए दूसरा इंडिकेटर और मिड के अंदर आपको नमर प्लेट लगाने की जगह मिलेगी आई फ्रंट सस्पेंशन की बात करते हैं फ्रंट में आपको टेलिस्कोपिक फोक 35 mm का सस्पेंशन मिलेगा देखिए फ्रंट मढगार्ड आई यह फ्रंट टायर प्रफाइल की बात की जाए तो आपको मिलेगा 90, 90, 1851P ट्यूबलेस टायर जावा 42 क्लासिक लेजेंड की बैजिंग आपको एलोए को उपर मिलेगी देखिए आप अपनी आँखों के सामने देखी सकते हैं नायलोन ग्रिप की बैजिंग टायर के उपर यह देखिए जावा की बैजिंग एलोए को उपर आई फ्रंट ब्रेक की बात करते हैं यहाँ पर मिलेगी आपको 280 mm की डिस्क विद फ्लोटिंग कैलिपर विद एबियस MRF का टायर है देखिए फ्रंट मढगार्ड यह देखिए टायर सेक्षिन जो है यहाँ पर लिखा हुआ है आप रोक कर देख सकते हैं वीडियो को बाइबरी की डिस्क ब्रेक मिलेगी आपको 280 mm की देखिए कला का बहुती सुंदर मिशन प्रस्तूत करता हुआ जावा 42 यहाँ पर आपको मिलेगा 1.3 मीटर का वील बेस देखिए आएए की की बात करते हैं यहाँ पर लगी की और ऐसी दिखती है कुछ जावा 42 की की देखिए बहुती सिंपल की मिलेगी आपको जावा 42 की सिंपल और अकरशक की आईए स्पीडोमेटर की बात करते हैं ऐसा मिलेगा आपको स्पीडोमेटर डिजिट्रल स्पीडोमेटर मिलेगा आपको जावा 42 के अंदर देखिए ऐसा देखता है कुछ स्पीडोमेटर क्रोम की गानिश दी गई है चारो तरफ राउंड शेप स्पीडोमेटर मिलेगा आपको जावा का लोगो यह देखिए जावा की बैजिंग दी गई है ग्रिप के उपर हैंड ग्रिप के उपर इनिशन ओन ओफ हैजर्ड लाइट का स्विच सेल्फ स्टार्ट मिलेगा आपको जावा 42 के अंदर यह देखिए हैंड ग्रिप के उपर जावा की बैजिंग और जावा का लोगो यह देखिए फ्रंट ब्रेक ऐसी दिखती है कुछ फ्रंट ब्रेक हैंडल हैंडल के मिट के उपर जावा की बैजिंग मिलेगी आपको देखिए वाइरिंग को बहुत ही अच्छे तरिक्के से बांध गया देखिए फ्रंट के अंदर यह देखिए सेटिंग के स्विच इस लोग बीम हाई बीम स्विच इंडिकेटर का स्विच होन का स्विच वो दूसरे साइड भी आपको जावा की बैजिंग हैंड गरिप के उपर मिलेगी यह देखिए क्लच सिक्स स्पीड का ट्रांस्मिशन आएगा आपको जावा फोटी टू के अंदर देखिए क्लच है सदिखता है कुछ देखिए ग्लैटिंग ग्रीन कलर देख रहे हैं आप अपनी आखों के सामने जावा मोटर सैकल की बैजिंग फ्यूल लिड के उपर यहाँ पर आपको मिलेगा 12.5 लिटर का फ्यूल टैंक देखिए फोटी टू क्लासिक लैजिन की स्ट्राइपिंग मिलेगा आपको जो टैंक के स्टार्टिंग से लेके सीट तक जाएगी यहाँ पर आपको मिलेगी 780 mm की सीट हाइट देखिए कुछ ऐसी दिखती है सीट क्लोजर लुक देखिए सीट का देखिए ऐसी दिखती है सीट जावा को जो लोगो होता है वैसी स्ट्राइपिंग मिलेगी आपको सीट के उपर यह देखिए उपर से कुछ ऐसी दिखती है बाइक ओल ओवर बाइक यहाँ पर आपको आएगा बोर स्ट्रोक ट्विन एक्जोस सिस्टम जिसकी दाइमेंशन है 76 बाइ 65 यहाँ पर आपको मिलेगा पिलर के लिए ग्रैब हैंडल देखिए मैं पकड़ के खिला देता हूं ग्रैब हैंडल ऐसा कुछ दृश्या है जो है आपको दिखेगा पिलर के ग्रैब हैंडल पकड़ने के बाद जावा 42 की बैजिंग स्ट्राइपिंग दी गई है टूल बोक्स के उपर देखिए बैट कलर के अंदर एग्जोस्ट मिलेगा आपको एग्जोस्ट नोट देखिए कुछ ऐसा दिखता है टूइन एग्जोस्ट आता है जिसको जावाब बोस्टोक टूइन एग्जोस्ट कहता है जिसकी प्रोफाइल है वो 76 x 65 mm की है यह पिलर के लिए फूट रेस्ट जिसके उपर जावा की बैजिंग दी गई है यही छोटी-छोटी चीज़े होती है वो प्रीमियम ना इसको एड़ करती है क्लासिक लाजेंड 42 की बैजिंग टूल बोक्स के उपर और यहाँ पर मिलेगा आपको टैंक के उपर जावा की बैजिंग दी गई है स्टैपिंग दी गई है जावा का लोगो दिया गए है देखिए और यहाँ पर आपको मिलेगा 294.72 cc का सिंगल सिलेंडर फो स्टोक लिक्विड कूल डियो एससी इंजिन जिसकी मैक्सिम्म पावर आटपूट मिलेगी आपको 27.32 पीएस की देखिए ओरिजिनल जावा 1929 और जावा के लोगों की बैजिंग दी गई है इंजिन कवर के उपर रिफ्लेक्टर दिया गया है आपको रेडियेटर के उपर देखिए जावा 42 के अंदर आपको इलेक्ट्रोलनिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिलता है जिससे फ्यूल की जो खपत है वो कम लगती है और मैलेज जो बाइक है ज्यादा देती है यह दिखिए होर्ण यहाँ पर लगती है की जावा 42 की ऐसे दिखती है बाइक यहाँ पर आपको मिलेगी 182 के जी का करवेट जावा 42 के अंदर देखिए फ्रांट का क्लोजर लुक पर यहाँ से भरा जाएगा कूलेंट रेडियेटर के अंदर यह दिखिए रिफ्लेक्टर दिया गया रेडियेटर के उपर मैट कलार के अंदर आपको इंजन कवर मिलेगा यह दिखिए रेर ब्रेक यह दिखिए राइडर फूट रेस्ट पिलर फूट रेस्ट अई यह रेर प्रफाइल के बारें बात करते हैं यहाँ पर आप रखेंगे अपनी जो टूल बॉक्स है आई रेर सस्पेंशन की बात करते हैं यहाँ पर आपको मिलेगा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर गैस फिल्ड विद अड्जेस्टिबल प्री लॉडड़ी सस्पेंशन रेर ब्रेक की बात की जाए और रेर टायर प्रॉफाइल की बात की जाए तो आपको मिलेगा 120, 80, 17, 61P ट्यूबलेस टायर देखिए यह रहा टायर प्रॉफाइल आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक कर क्लासिक लेजेंड 42 की बैजिंग मिलेगी आपको एलो एग उपर 240 mm डिस्क विद फ्लोटिंग कैलिपर विद ABS आपको मिलेगी रेर फ्रेंट में आपको जो ब्रेक मिलती है वो 280 mm और रेर के अंदर 240 mm की मिलेगी यह देखिए रेर लुक कुछ ऐसी दिखती है बाइक की जावा की बैजिंग सीट के उपर स्ट्राइपिंग कारपन फाइबर जासी टैंक के उपर सोती हुए एंड तक आती हुए यह देखिए LED टेल लाइट में लेगी आपको नबर प्रेट लगानी जगा रेर इंडिकेटर तो कैसी लगे आपको जावा 42 हमें बताएए जैहिंद हुए झाल ओर लाइबर जावाज के लगाते हुए